हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ADHIRAJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। और गाइज अभी जो आपकी सीरीज चल रही है वो है आपकी evs की सीरीज। देखो, evs को पढ़ने के लिए सबसे अगर जो मैं बेस्ट तरीका बताऊं तो वो है आपका एनसीईआरटी। आप एनसीईआरटी को पढ़ लीजिए और एनसीईआरटी में बहुत सारे एमसीक्यूज दिए हुए हैं हर चैप्टर के बाद। जो भी आपके टॉपिक हैं आप उसके एक तो एमसीक्यू देख लीजिए और साथ के साथ कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी आप देखिए। जैसे इस टॉपिक की अगर मैं बात करूं self local government, ठीक है, स्थानीय स्वशासन, इसके ऊपर जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में, उनको देख लीजिए। तो ये सबसे बेस्ट तरीका है आपका evs को प्रिपेयर करने का। evs आपकी टोटल 20 मार्क्स की आती है। अगर आप इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं आप 20 में से 20 इजीली स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। मैं जो भी क्वेश्चंस आपको कराता हूं इसी थीम के ऊपर कराता हूं कि एनसीईआरटी, उसके एमसीक्यूज और कुछ प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज, ठीक है। तो चलिए आज की अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। टॉपिक है हमारा self local government. इससे पहले हम इसका एक पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, ये हमारा है सेकंड पार्ट, ठीक है। देखो, self local government क्या होती है, स्थानीय स्वशासन। महात्मा गांधी जी भी यह चाहते थे कि अगर हमें अपने गांवों का विकास करना है तो वहां पर स्थानीय स्वशासन होना चाहिए। देखो, यूपी की अगर मैं बात करूं, अभी यूपी के इलेक्शन हुए, यूपी अपने आप में बहुत बड़ा राज्य है, उसके अंदर बहुत सारे आपके छोटे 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 बहुत सारे गांव आते हैं और हर गांव की ज़रूरत अलग-अलग है। किसी गांव की कोई ज़रूरत है, अलग गांवों की अलग-अलग ज़रूरतें हैं। तो इन ज़रूरतों को एक यूपी का जो एक पूरा जो सीएम बैठा है, चीफ मिनिस्टर, वो इन सब की ज़रूरतों को अकेले पूरा नहीं कर सकता। इसीलिए क्या किया गया, पावर को डिसेंट्रलाइज किया गया, यानी पावर सीएम से लेके इन छोटे-छोटे जो गांव हैं, इनके जो मुखिया हैं या सरपंच होते हैं, इनको दी गई। तो इसी को कहते हैं self local government, ठीक है। ये दो तरह की होती है, ये दो तरह की होती है, आपने नाम सुना होगा। एक तो होता है आपका पंचायत जो आपकी गांवों में होती है, एक होती है आपकी नगर पालिका जो आपकी शहरों में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। पंचायत के लिए हमारे संविधान में 73वां संविधान संशोधन किया गया और इसके लिए आपका सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया। ये दोनों ही आपके उन्नीस सौ तिरानवे में किए गए थे, ठीक है। इसके तहत 11वीं अनुसूची, इलेवेंथ शेड्यूल जो है इसमें जोड़ी गई थी और इसमें ट्वेल्थ बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। और 11वीं अनुसूची में इनको 29 विषय प्रदान किए गए थे, यानी कि पंचायती राज में इनको 29 विषय प्रदान किए गए और इनको किए गए 18 विषय। तो पूरा फ्लो चार्ट से मैंने आपको समझा दिया है। अब क्वेश्चन को देखिए, ये आपका एक तरीके से रिवीजन भी हो गया, ठीक है जी। चलो अब चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन आपसे पूछता है, पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए उत्तरदायी है, यानी जो who is responsible for the election of Panchayati Raj institution, उनका जो इलेक्शन होगा उसके लिए किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है ये। ऑप्शन है आपके केंद्रीय निर्वाचन आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग, केंद्रीय संसद या फिर राज्य की विधानसभा। तो गाइज इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी। जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है ये उसकी ड्यूटी है कि वो पंचायती राज संस्थाओं के नियमित रूप से चुनाव कराए, ठीक है। इसमें भी आपको पता है इसके थ्री लेवल्स होते हैं, ठीक है। उन तीनों लेवल को जो इलेक्शन होंगे वहां पर जो ड्यूटी रहेगी वो स्टेट इलेक्शन कमीशन की है, उसका कर्तव्य है कि वो इन तीनों के चुनाव कराए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछता है पंचायती राज के कार्य क्षेत्र में नहीं आता है। ऑप्शन है आपके ग्रामीण सड़कें बनवाना, ग्राम उद्योग, कृषि उत्पादन या फिर माध्यमिक शिक्षा। तो देखिए आपका सर्व शिक्षा अभियान, ठीक है, इसमें यह कहा गया था जो भी आपकी लोकल बॉडीज हैं वो प्राइमरी एजुकेशन की व्यवस्था करेंगी, ठीक है। तो ग्रामीण सड़कें बनवाना ठीक है, ग्राम उद्योग सही है, कृषि उत्पादन वो भी सही है, लेकिन माध्यमिक शिक्षा नहीं सही है, क्योंकि ये जो जिम्मेदारी है ये है आपकी राज्य सरकार की, जो लोकल बॉडीज़ की ये जिम्मेदारी नहीं है। हाँ, अगर यहाँ पे होता प्राइमरी शिक्षा तो ये उनकी जिम्मेदारी है। आप अपने शहरों में आपने नगर निगम के स्कूल देखे होंगे जो पहली से लेके पांचवी तक की आपको एजुकेशन प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो ये इनकी जिम्मेदारी है, माध्यमिक शिक्षा इनकी जिम्मेदारी नहीं है, तो डी जो ऑप्शन है यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन आपसे पूछता है भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार यानी शिल्पीकार किसे कहा जाता है? Who is called the architect of India's Panchayati Raj system? Option है आपके B R Mehta, L M Singhvi, G B K Rao या फिर अशोक मेहता। तो आपको पता होगा उन्नीस सौ सत्तावन में एक समिति गठित की गई थी जिसका नाम था B R Mehta, Balwant Rai Mehta committee, और इसने अपनी रिपोर्ट दी थी 1959 में, ठीक है। और उसी के आधार पर जो राजस्थान में जो जिला है, राजस्थान का नागौर जिला, वहां पर पहली बार जो पंचायती राज सिस्टम लागू किया गया था, ठीक है। ये किसने किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। तो यहाँ पे जो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, बलवंत राय मेहता, ठीक है। चलो चलते हैं हम अपने फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। गाइस जितने भी क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ ये आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप इनको नोट करते रहिए और जहां पर भी एक्सप्लेनेशन की जरूरत है मैं प्रॉपर आपको एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करा रहा हूं। फोर्थ क्वेश्चन आपसे पूछता है ग्राम सभा का अभिप्राय है, यानी जो ग्राम सभा होती है वो क्या होती है। ऑप्शन है आपके एक पंचायत क्षेत्र के लोग, बी ऑप्शन है आपका जिला अधिकारी से अभिसूचित विशिष्ट लोग, यानी कि distinguished people just notified by the district officer. Option C है ग्राम स्तर के पंचायत क्षेत्र के निर्वाचक नामावली में पंजीकृत लोग, या फिर ऑप्शन डी पंचायत के सदस्य।
तो देखिए, ग्राम सभा जो होती है, ग्राम सभा की मीटिंग भी बुलाई जाती हैं, उसमें जितने भी 18 प्लस यानी जिनको भी वोट डालने का अधिकार है वो इसके मेंबर्स माने जाते हैं। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ग्राम स्तर के पंचायत क्षेत्र के निर्वाचक नामावली में पंजीकृत लोग, यानी कि जो भी electoral roll of village level है वहाँ पे जो भी पीपल उसमें रजिस्टर्ड हैं वो इसके मेंबर होते हैं ग्राम सभा के। ठीक है, तो ऑप्शन सी सही है। चलिए अब हम चलते हैं अपने फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन आपसे पूछता है, पंचायती राज सम्मिलित है, पंचायती राज कौन सी सूची में आता है? इन यूनियन लिस्ट यानी संघ सूची में, इन द स्टेट लिस्ट राज्य सूची में, कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची में, या फिर अवशिष्ट सूची में। तो आपको पता होगा कि जो पंचायती राज है वो राज्य सूची में आता है, यानी कि जो राज्य होता है वो कार्य करने के लिए पंचायती व्यवस्थाओं को पावर्स देता है। ठीक है, कुछ और पावर्स भी ये दे सकता है कि आप इसके ऊपर भी काम कीजिए, तो ये पूरी तरीके से राज्य सूची के अंतर्गत आता है। ठीक है, और इनके जो इलेक्शन की जिम्मेदारी होती है मैंने आपको बता दिया स्टेट इलेक्शन कमीशन की होती है। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्स्थ क्वेश्चन, सिक्स्थ क्वेश्चन आपसे पूछता है, भारत में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण क्या है? What is an example of direct democracy in India? Option है आपके जिला परिषद, पंचायत समिति, ग्राम पंचायत या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपको पता होगा इसके तीन लेवल हैं। सबसे लोअर लेवल पे जो आती है आपकी आती है ग्राम पंचायत, इसी के इलेक्शन हर पाँच साल में किए जाते हैं। और इसके जो नेक्स्ट लेवल होती है यानी कि जो बहुत सारे ग्राम पंचायतों को जोड़ के जो बनती है वो होती है आपकी पंचायत समिति, और इसको हम ब्लॉक समिति भी कहते हैं। ठीक है, और जो आपकी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होती है वो होती है आपकी जिला परिषद। ठीक है, तो जो रूट लेवल पे होती है जहां पर इलेक्शन होते हैं वही जो है लोकतंत्र का प्रत्यक्ष उदाहरण होगा। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, विलेज पंचायत। ठीक है, चलो चलते हैं हमने सेवंथ क्वेश्चन पे। सेवंथ क्वेश्चन आपसे पूछता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? भारत में पंचायती राज की स्थापना जवाहरलाल नेहरू जी ने की थी, सही बात है। मध्य प्रदेश पहला राज्य था जिसने भारत में पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया था, नहीं, गलत बात, क्योंकि राजस्थान में पहली बार लागू किया गया था, राजस्थान के नागौर जिले में। ठीक है, तो ये गलत बात है। फिर है सी, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में लागू किया गया था, सही बात है। इसी के तहत आपकी इलेवेंथ अनुसूची, इलेवेंथ शेड्यूल जोड़ा गया था। डी ऑप्शन है पंचायत चुनाव में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित हैं, सही बात है। तो गलत कौन सी बात है, कौन सा कथन गलत है, वो है आपका बी, तो यही सही हो जाएगा, बी आपका गलत है। ठीक है, चलो चलते हैं हम अपने एट्थ क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन आपसे पूछता है, निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद पंचायती राज से संबंधित है? Which of the following article is related to Panchayati Raj? तो ऑप्शन है आपके अनुच्छेद 243, अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 124 या फिर अनुच्छेद 73। तो देखिए, बच्चे कई बार एग्जाम में बहुत जल्दबाजी में रहते हैं, वो क्या करते हैं, सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी थर्ड जो है आपका जुड़ा है सिर्फ और सिर्फ ये एक अमेंडमेंट है, ठीक है, यानी कि एक संशोधन है, ये अनुच्छेद नहीं है। अनुच्छेद जो पंचायती राज से संबंधित है वो है आपका अनुच्छेद 243, ठीक है, याद रखना। अनुच्छेद 243 में पूरी तरीके से इसको डिटेल में बताया गया है कि पंचायती राज क्या-क्या कार्य करेंगी, ठीक है, उनकी ड्यूटीज, उनकी पावर, उनका फंड, सारी व्यवस्था इसमें की गई है, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है आपका नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन आपसे पूछता है, भारत में पहली बार किस पंचवर्षीय योजना में पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी? यानी पहली बार कौन से फाइव ईयर प्लान में पंचायती राज सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में? तो आपको पता होगा कि उन्नीस सौ उनसठ में पहली बार, डेट अगर मैं एग्जैक्टली बात करूं, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने राजस्थान के नागौर जिले में इस व्यवस्था को लागू किया था, ठीक है। तो ये कौन सी उन्नीस सौ उनसठ में कौन सी पंचवर्षीय योजना चल रही थी? सेकेंड, ठीक है। ये आपसे कब से कब तक रही? 1956 से लेके 1961 तक, 5 साल के लिए। तो second is the correct answer, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन की तरफ, जो है हमारा लास्ट क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन में आपसे पूछता है, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? Who is known as the father of local self government in India? Option है आपके Lord Dalhousie, Lord Ripon, Lord Bentinck या लॉर्ड वेलेस्ली। तो देखिए आपको पता होगा अट्ठारह की अगर हम बात करें तो लॉर्ड रिपन ने कुछ विषय प्रदान किए थे, कुछ पावर्स दी थी self local government को। उस समय प्रांतीय सरकार हुआ करती थी, ठीक है, तो उससे कुछ पावर्स को लेके इन्होंने सेल्फ जो Local Government थी उनको दी थी, और इसीलिए एक उसके लिए उन्होंने एक अधिनियम भी पारित किया था। तो उनको ही, लॉर्ड रिपन जी को ही भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, father of local self government कहा जाता है, ठीक है। तो गाइज ये थे आपके टोटल 10 क्वेश्चन। इससे पहले भी मैंने 10 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, सो 10 प्लस 10 टोटल हो गए आपके 20 क्वेश्चन, ठीक है। ये सारे जो क्वेश्चन हैं एन सी ई आर टी और आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं उनके ऊपर बेस हैं, तो ज़रूर प्रैक्टिस करिए, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करो, ठीक है। चलिए, thank you so much guys.